हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? तो आज मैं आप सभी के साथ में लाई हूँ शेयर करने के लिए मुगलई चिकन चंगेज़ी रेस्टोरेंट स्टाइल बनाने की रेसिपी। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही डिलीशियस और यमी बनकर तैयार होती है। तो मैं आपको बहुत ही सिंपल प्रोसेस के साथ में स्टेप बाय स्टेप ये रेसिपी देने वाली हूँ, जिससे आप ये रेस्टोरेंट स्टाइल चिकन चंगेज़ी आसानी से घर पर बनाकर तैयार कर पाएंगे। तो चलिए बिना देर के हुए हम ये रेसिपी देख लेते हैं कि हमने इसको कैसे तैयार किया है। तो यहाँ पे चिकन चंगेज़ी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक किलो चिकन लिया हुआ है और अच्छे से वॉश कर कर लिया है। बड़े पीसेस में कटे हुए थे, पानी अलग कर लिया है। इसके साथ ही इसमें कुछ मसाले डालने हैं। तो सबसे पहले मैं डाल रही हूँ इसमें नमक। नमक यहाँ पे टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। एक बड़े चम्मच में इसमें डाल रही हूँ लाल मिर्च का पाउडर, थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल रही हूँ मैं एक पिंच के करीब। और इसके साथ ही मैं यहाँ पे ले रही हूँ सौ ग्राम दही और डालकर अच्छे से मैं मिला दूँगी। तो यहाँ पे चिकन पीसेस को इन मसालों के साथ में मैं अच्छे से मिला दे रही हूँ, जिससे बहुत अच्छी कोटिंग आ जाए इनके ऊपर। और ये देखें बहुत अच्छा सा मसाला लग गया है सारे चिकन पीसेस पे। तो अब इसे हमें रखना है ढककर। तो साइड पे तकरीबन रख दे 10-15 मिनट, किचन काउंटर पे ही साइड पे रख दीजिए। और चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। तो यहाँ पे अब एक कढ़ाई ली है मैंने, जिसमें मैंने डाला है एक बड़े चम्मच वेजिटेबल ऑयल और इसमें मैं डाल रही हूँ प्याज। तो यहाँ पे एक प्याज ली मैंने, जिसको रफली स्लाइस कर लिया है और इन प्याज को मैं इस ऑयल में सौटे कर ले रही हूँ। तो यहाँ पे प्याज को मैं अच्छे से फ्राई कर रही हूँ। ये देखिए इसके लेयर्स जो हैं खुलना शुरू हो गई हैं। तो लो टू मीडियम फ्लेम पे प्याज को हमें अच्छे से फ्राई कर लेना है। अभी ब्राउन कलर नहीं आया है इनके ऊपर, तब तक एक प्रोसेस कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने टमाटर का पेस्ट लिया हुआ है, ये घर पे बनाया है मैंने। सिंपली मैंने दो टमाटर लिया, उसको मैंने चॉप करा और उसको ग्राइंड कर इसका फाइन इस तरह से पेस्ट बना लिया है। तो ये बन गया हमारा टमाटो पेस्ट घर पर ही। इसके साथ इसमें कुछ मसाले ऐड करने हैं। तो एक बड़े चम्मच लाल मिर्च का पाउडर डाल रही हूँ मैं, एक बड़े चम्मच में डाल रही हूँ इसमें धनिया का पाउडर, नमक डाल रही हूँ इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग, क्योंकि ये ग्रेवी के लिए बन रहा है तो ग्रेवी में भी नमक तो उसके अकॉर्डिंग डाला मैंने। और इसके साथ ही इनको मैं अच्छे से मिला दूंगी। तो नमक आप अच्छे से अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा। और यहाँ पे ये सारी चीज़ें मैंने जो है टमाटो पेस्ट में मिला दी हैं, अभी भी कुछ बाकी है। तो यहाँ पे एक बड़े चम्मच डाल रही हूँ मैं चाट मसाले का पाउडर और इसके साथ ही मैं डाल रही हूँ और इस मसाला पेस्ट में ही ये मैंने पत्तियाँ डाल दी हैं और डालकर अच्छे से मैं मिला दे रही हूँ।
यहाँ पे कसूरी मेथी।
तो ये हमारी ग्रेवी के लिए जो एक मसाला है ये बनकर तैयार हो चुका है। तो ये प्रिपरेशन हमारी हो चुकी है। तो इसको रखते हैं साइड पर और चलिए बढ़ते हैं, देख लेते हैं हम अपने प्याज को। तो वो अच्छी फ्राई हो रही थी। तो अब मैंने फ्लेम को थोड़ा मीडियम किया है और मीडियम फ्लेम पर यहाँ पर प्याज देखिए हमारी कितनी अच्छी सी कैरमलाइज टाइप की हो गई है। ज़्यादा हमें इसको क्रिस्प नहीं करना है। और अब जब यहाँ पे ये इस तरह की गोल्डन से दिख रही है तो इसमें मैं डाल रही हूँ दस बारह टूटे हुए काजू और इसको डालकर अच्छे से भून लूँगी। तो काजू को भी अच्छे से हमें हल्का सा भून लेना है, जिससे काजू पे अच्छा सा कलर आ जाए गोल्डन सा। और ये देखें बहुत अच्छा सा कलर आ चुका है, इससे ज़्यादा हमें डार्क नहीं करना है। तो बस प्याज हमारी हो चुकी है, इसको मैं निकाल लेती हूँ।
तो इस तरह से मैंने एक प्लेट में निकाल कर साइड पे रख लिया है। अब ये बहुत गर्म है, थोड़ा इसको रूम टेम्परेचर पे ठंडा होने देते हैं। तो अब यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप में जिस कढ़ाई में मैंने प्याज को फ्राई किया था, उसी में जो बचा हुआ ऑयल थोड़ा सा रह गया था, उसी में मैं क्या कर रही हूँ कि हमारे मैरिनेट किए हुए चिकन डाल दे रही हूँ और डालकर इसको इसमें अच्छे से कुक कर लूँगी। तो यहाँ पे आपने जब चिकन डाल दिया तो इसको बिल्कुल भी स्टर नहीं करना है। फ्लेम को रखें हाई और हाई फ्लेम पर चिकन को कुक कर लीजिए। तो अब यहाँ पे फ्लेम हाई है तो क्या होगा कि चिकन जो है बहुत अच्छे से पकेंगे तो अपना जूस रिलीज़ होगा इनका और दही का भी पानी है तो ये अपने जूसेस और दही के पानी के साथ में ही अच्छे से कुक होते रहेंगे। तो यहाँ पे सिर्फ़ दो मिनट लगेंगे आपको ये प्रोसेस करने में। तो जब देखें कि पानी ड्राई अप होने लगा है चिकन का तो स्टर करना शुरू कर दीजिए और अच्छे से मिला दीजिए। तो यहाँ पे हमें सिंपली करना क्या है कि चिकन को बहुत अच्छे से हमें भून लेना है और ये इस तरह की हो जाएगी तो बस ये हो चुकी है, फ्लेम को ऑफ़ कर दे रही हूँ मैं और चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ़। तो अब यहाँ पे काजू और प्याज जो मैंने फ्राई करा था वो बहुत अच्छा ठंडा हो चुका है, इसको मैंने ब्लेंडिंग जार में डाला है और डालकर इसको ग्राइंड कर लूँगी और इसका फाइन पेस्ट बना लूँगी इस तरह से। आप ग्राइंड करते टाइम आधा कप दूध यूज़ कर सकते हैं। तो ये हो गया। अब चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ़। तो यहाँ पे अब मैंने एक बड़ा वेसल लिया है जिसमें मैंने डाला है हाफ़ कप ऑयल, क्योंकि रेस्टोरेंट स्टाइल Chicken Changezi बन रही है तो थोड़ा सा अच्छे खासा ऑयल जाएगा इसमें। जब ये ऑयल हमारे यहाँ पे अच्छी गर्म हो गई है तो इसमें मैं डाल रही हूँ एक प्याज का पेस्ट। तो यहाँ पे सिंपली मैंने एक मीडियम साइज़ की प्याज ली है और उसको चॉप करा और उसके बाद में उसको ब्लेंड कर लिया और यहाँ पे देखिए इस तरह का फाइन पेस्ट हमारा मिल गया है। प्याज का जब भी पेस्ट बना रहे हैं आप घर पे ही, उसमें बिल्कुल भी पानी नहीं डालिए, वो ऐसे ही उसमें बहुत सारा मॉइस्चर होता है तो इस तरह का ईजिली फाइन पेस्ट बन जाएगा। तो यहाँ पे इस ऑयल में डालकर इसको मैं अच्छे से भून ले रही हूँ और प्याज को ध्यान रखें हमें अच्छे से भूनना है, इसका कच्चापन बिल्कुल भी नहीं आना चाहिए। तो दो मिनट तक हमें मीडियम लो फ्लेम पे प्याज को अच्छे से भून लेना है। जब देखें यहाँ पे हमारी प्याज अच्छी भून गई है, इसका कलर बिल्कुल चेंज हो जाएगा, पिंक हो गई है, तो इसमें मैं डाल रही हूँ एक बड़े चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और इसको भी अच्छे से भून लूँगी। तो ये ध्यान रखें कि हमें फ़र्स्ट स्टेप में प्याज को अच्छे से फ्राई करना है, सेकेंड स्टेप में जब हम उसमें अदरक लहसुन डालें तो उसको अच्छे से भूनना है। अगर ग्रेवी बनाते टाइम ये दो स्टेप अच्छे से करेंगे तो आपकी ग्रेवी बहुत ही अच्छी बनकर तैयार होती है और कच्चा फ्लेवर नहीं आता है। तो ये बात हमेशा ध्यान रखें कि जब भी आप इस तरह की डिश बना रहे हैं रेस्टोरेंट स्टाइल, अगर उसमें आप पेस्ट डाल रहे हैं प्याज का, क्योंकि जब हम प्याज के कुछ बारीक चॉप कर कर डालते हैं तो वो पता चल जाता है कि वो अच्छी फ्राई हो चुकी है, लेकिन प्याज का जब पेस्ट डाल रहे होते हैं तो अंदाज़ा नहीं मिल पाता ये कैसे होगा। तो दो मिनट तक अच्छे से लो मीडियम फ्लेम पे प्याज को हमें फ्राई करना होता है। जब देखें कि प्याज अच्छी सी सुनहरी होने लगी है तो उसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डालें और फिर अदरक लहसुन का पेस्ट को भी अच्छे से भून लीजिए जब तक उसका कच्चापन दूर नहीं हो जाए तब तक। एक जो स्मेल होती है ना, रॉ स्मेल, वो ख़त्म हो जाएगी तो अच्छे सा भुन चुका होगा वो मसाला। ये देखिए फ़र्क देख सकते हैं आप, पहले से अब में अदरक लहसुन कितना अच्छा भुन चुका है और ये टोटली ब्राउन हो चुका है। तो अब मैं इसी में डाल दे रही हूँ हमारा वो तैयार किया हुआ मसाला पेस्ट।
तो बस यहाँ पे हमारी ग्रेवी के लिए कितना इजी हो गया ना, इस तरह से मैंने सारे मसाले पहले मिक्स कर कर रख दिए तो यहाँ पे एक एक कर हमें मसाले नहीं डालने पड़े और ये सारा मसाला पेस्ट मैंने यहाँ पे डाल दिया है। तो ये मसाला पेस्ट डालकर मैं इसको लगातार भून रही हूँ और आप देख सकते हैं माशाल्लाह हमारी ग्रेवी का जो कलर है वो कितना अच्छा आने वाला है, क्योंकि ये मसाला हमारा देख सकते हैं कितना प्यारा दिख रहा है, बिल्कुल सुर्ख दिख रहा है ये। तो लगातार इसको मैं अच्छे से भूनती जा रही हूँ और आप देख सकते हैं कि जैसे जैसे मैं मसाले को भून रही हूँ, यहाँ पर यह मसाला बिल्कुल दानेदार सा होने लगा है और इसके सरफेस पर ऑयल जो है ऊज आउट हो रहा है। तो बस ये पहचान है कि हमारा ये मसाला कम्प्लीटली भुन चुका है। जब ये मसाला अच्छा भुन जाए तो इसमें मैं ट्रांसफ़र कर दूँगी हमारा वो सारा पेस्ट। तो यहाँ पे सारा मैंने काजू और प्याज का पेस्ट डाल दिया। तकरीबन ये अराउंड एक कप है। तो बहुत अच्छा जो ग्रेवी में थिकनेस आएगा और बहुत अच्छा टेस्ट फ्लेवर आएगा वो इसी पेस्ट की वजह से आएगा। तो यहाँ पे अभी हमें इस मसाले के साथ में इसको भी बहुत अच्छे से भून लेना है। तो लगातार मैंने फ्लेम को मीडियम लो रखा हुआ है और मीडियम फ्लेम पे मैं इसको अच्छे से फ्राई कर ले रही हूँ। तो यहाँ पे मसाले को हमें बहुत अच्छे से भूनना है, ये बात का ध्यान रखिएगा। तो इस मसाले को भी जब तक ये दानेदार सा होने ना लगे और इसके सरफेस पे ऑयल ना आने लगे तब तक भून लीजिए। यही साइन है, मसाला अच्छा भूनने की पहचान ही यही है कि उसके ऊपर ऑयल आना चाहिए। थोड़े थोड़े ड्रॉप्स जो है वो ऑयल के आ जाते हैं। तो ये मसाला देखिए हमारा भुन चुका है, दो से ढाई मिनट तक मैंने इसको भून लिया है। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ हमारे चिकन, जो मैंने पहले से प्रोसेस कर रखा था ना चिकन को, वो सारा चिकन मैं इस मसाले में डाल दे रही हूँ। तो बेसिकली ये ग्रेवी जो हमारी बन रही थी, ये अब इसमें मैं सारे चिकन पीसेस को ड्रॉप कर दे रही हूँ और डालकर इसको अच्छे से मसालों के साथ में भून लूँगी। तो बहुत ही ईजी रेसिपी है, आपको इसको प्रिपरेशन करने में बस दस मिनट लगेंगे और इसको बनाने में सिर्फ लगेगा आधा घंटा, क्योंकि सारी चीज़ें करने के बाद में बहुत ही आसानी से ये बनकर तैयार हो जाती है। तो यहाँ पे देखिए मैं चिकन को ग्रेवी के मसालों के साथ में अच्छे से भून रही थी। तो बस दो मिनट तक हमें इस भुने हुए मसालों के साथ में चिकन को भूनना है, जिससे मसालों का फ्लेवर इसके अंदर आ जाए। और अब यहाँ पे ये हो चुकी है तो इसमें मैं डाल रही हूँ फ्रेश क्रीम। तो ये घर की जमी हुई दूध के ऊपर जो मलाई होती है ना, उसको मैंने बीट कर लिया है और ये दो बड़े चम्मच मैंने ये डाला। अगर आपके पास में अमूल की क्रीम हो या फ्रेश क्रीम अवेलेबल हो तो आप वो डाल सकते हैं। इसके साथ ही मैं यहाँ पे डाल रही हूँ हमारा गरम मसाला, तो आधे छोटे चम्मच गरम मसाला पाउडर। ये गरम मसाला मेरा होममेड है, तो अगर इसकी रेसिपी चाहिए तो मैंने शेयर की हुई आप सभी के साथ में, प्लीज़ एक बार चैनल पे विजिट कर लीजिए और ये मसाला देख सकते हैं आप। बहुत ही अच्छा मसाला मैंने बनाकर तैयार किया है गरम मसाला घर। तो यहाँ पे मैंने गरम मसाला पाउडर भी डाल दिया है और अब मैं थोड़ा सा डाल रही हूँ इसमें शक्कर। तो यहाँ पे बैलेंस करने के लिए सारी चीज़ों को आधे छोटे चम्मच शक्कर ज़रूर से डालें, बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। और इसके साथ ही मैं डाल रही हूँ तीन चार हरी मिर्चें साबुत रखी हैं मैंने, कुछ भी मैंने स्लिट वगैरह नहीं लगाया है, बस लिया, वॉश किया और डाल दिया इसमें। इसके साथ ही इसमें डाल रही हूँ मैं एक कप दूध। तो क्योंकि ये मुगलई Chicken Changezi बन रही है तो इसमें तो दूध जाएगा ही, तो यहाँ पे पानी का कम यूज़ करूँगी मैं, लेकिन दूध ज़्यादा यूज़ करूँगी। तो यहाँ पे सारी चीज़ें डाल दी है मैंने और डालकर इसको मैं बहुत अच्छे से मिला दे रही हूँ।
और अब यहाँ पे सारी चीज़ें मैंने डाल दी हैं, डालकर मैं इसको अच्छे से भून रही हूँ और आप देख सकते हैं कितना माशाल्लाह प्यारा सा कलर आ चुका है हमारी ग्रेवी के ऊपर और बहुत ही अच्छे चिकन चंगेज़ी दिख रहे हैं। तो लगातार मैं यहाँ पे अच्छे से भून रही हूँ जिससे चिकन के अंदर अंदर तक सारी इस ग्रेवी का फ्लेवर्स जो है आ जाए और बहुत ही ज़बरदस्त ये डिश बनकर तैयार हो। तो यहाँ पे देख सकते हैं पहले से अब में कितना फ़र्क आ गया है, कितना अच्छा चिकन भुन चुका है मसालों के साथ में ना। तो अब मैं वापस से यहाँ पे ग्रेवी लगाने के लिए दूध डाल रही हूँ एक कप। पहले मैंने डाला लेकिन उसको भूना है, अब यहाँ पे ग्रेवी लगानी है। तो एक कप दूध और एक कप पानी डाल रही हूँ मैं, जिससे बराबर आ जाए। अगर आप चाहें तो सिर्फ पानी भी डाल सकते हैं या चाहें अगर आप सिर्फ तो इसमें दूध भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पे ग्रेवी लगाने के लिए मैंने दूध और पानी डाल दिया है, बराबर से मैं इसको स्टर कर दे रही हूँ और अब मैं इस वेसल के लिड लगा दूंगी और तकरीबन चार से पाँच मिनट तक मीडियम फ्लेम पे मैं इसको कुक कर लूँगी ढककर। तो यहाँ पे पाँच मिनट हो चुके हैं, अब मैं हमारे चिकन को चेक कर लेती हूँ। वाओ, यहाँ पे देख सकते हैं कितनी अच्छी सी ये दिख रही है। तो बराबर से मैं एक बार स्टर कर दूंगी, इसके ऊपर पूरा ऑयल जो है सरफेस पे आने लगा है। देखिए परफेक्ट कंसिस्टेंसी हो चुकी है। यहाँ पे बस आपने फ्लेम को हाई रखना है। जब आप लिड हटाएं तो फ्लेम को डायरेक्ट हाई कर दें और हाई फ्लेम पे इसको अच्छे से भून लीजिए, बस दो तीन हाथ, उससे ज़्यादा नहीं। और यहाँ पे मेरे पास फ्रेश हरा धनिया था, वो डाल रही हूँ मैं, जिससे बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। और आप देख सकते हैं कितना परफेक्ट ग्रेवी हमारा दिख रहा है। इससे ज़्यादा इसको ड्राई नहीं कीजिएगा क्योंकि चिकन चंगेज़ी में इतनी ही ग्रेवी रहती है, इससे ज़्यादा नहीं रहता क्योंकि हमें इसको नान, कुलचे या रुमाली रोटी वगैरह के साथ में खाया जाता है ये, तो इसलिए इससे ज़्यादा हमें ड्राई नहीं करना। तो बस परफेक्ट हमारी मुगलई चिकन चंगेज़ी रेस्टोरेंट स्टाइल बनकर तैयार हो चुकी है। फ्लेम को अब मैं ऑफ कर दे रही हूँ और बस इसको गर्मा गर्म में डिश आउट कर लूँगी। तो ये लीजिए हमारी शानदार मुगलई रेस्टोरेंट स्टाइल चिकन चंगेज़ी घर पे कितनी आसानी से बनकर तैयार हो गई है, वो भी घर में हमारे पड़े हुए मौजूद इंग्रेडिएंट्स के साथ में। तो क्यों ना इस रेसिपी को आज के आज ही ट्राई किया जाए, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा मेरे इस रेस्टोरेंट स्टाइल चिकन चंगेज़ी की रेसिपी को। मैंने बहुत अच्छे से आपको बनाना बताया है इसे, तो उम्मीद है आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। तो बस ये रेस्टोरेंट स्टाइल चिकन चंगेज़ी आप अपने हाथों से अपने घर पे बनाइए, घर पे पड़े हुए मौजूद इंग्रेडिएंट्स के साथ में, और बेहतरीन रेस्टोरेंट वाली फीलिंग का मज़ा लीजिए। तो बस इसको आप सर्व कर सकते हैं या तो सिंपली पराठे के साथ में, या कुलचे, नान, या फिर रुमाली रोटी वगैरह के साथ में बहुत ही बेस्ट जाती है, या आप चाहें तो इसे प्लेन राइस के साथ में भी इंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही अमेजिंग लगती है, तो प्लीज़ ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो रेसिपी को ट्राई, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो फिर मिलूंगी मैं ऐसी ही धमाकेदार इंटरेस्टिंग रेसिपी लेकर आप सभी के लिए। तब तक अपना और अपने फैमिली का रखें बहुत सारा ख्याल। Bye, thanks for watching.